एमजी एक्टर इंडियन कार मार्किट में लगबग 5 साल से है और इसका लाँच हुआ था 2019 में और तब से लेके आज तक ये कार अपने सेग्मेंट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और इसके काफी सारे रीजन्स हैं जैसे कि ये काफी अच्छे लुक्स ओफर करती है रोड प्रेजन्स बहुत अच्छा है स्पेशियस है एंजिन इन ट्रांस्मिशन चॉइजस मिल जाती है और फीचर रिच भी है पर इसके लावा एमजी हेक्टर एक और इंपॉर्टन फैक्टर सैटिस्फाय करती है जो कि है अब आप कार के लिए दो टाइपस की प्राइजस देते हो एक होता है और दूसरा होता है अमाउंट ऑफ मनी यू स्पेंट डूरिंग दी ओनर्शिप जैसे कि आर ऐसे लेबर सर्विस चार्ज रेगुलर मिंटेनेंस और पार चेंज एक्सेक्टर और यह सब मिलाकर बनता ह और इस वीडियो में बात करेंगे इन सभी ऐक्टर्स के बारे में अबाउट एमजी हेक्टर और एमजी के प्लास और मुझे आज भी आया था जिस प्राइस पॉइंट पर MG Hektar और Hektar Plus को लाँच किया गया था उस प्राइस पॉइंट पर इतनी बड़ी पोर्ट्रेट टस्क्रीन कनेक्टिड कार फीचर्स, रिमोट कार फीचर्स, पैनरामिक संरूफ क्स्टमर्स को हिरान कर दिया कि के एक ही कार में इतना सब कुछ दे दिया Hello MG प्लस के साथ सेम पैकेज लिया था जिसमें हमने सम्वेर अराउंड 35,000 फॉर फाइव यर्स पे किये थे और इस पैकेज में हमें फाइव लेबर फ्री सर्वेज़ यानि की पांस साल तक सर्वेज़ फ्री प्लस फाइव यर और अनलिमिटेट किलोमेटर रोड साइड असिस् कार को सिर्फ दो साल हुआ है और अगले तीन साल तक ने टेंशन नी है कि तेंशन हो जाती यह कि आरब कार सर्वेज़ पर जाएगी और मोटा घर चाहेगा पॉकेट ड्यी होगी बट टैस नॉट दा केश विद इस हेक्टर प्लस और सीरिसली जो एम जी अपने कस्टरमर्स को ये MG Shield जैसे packages offer करते है ना तो ये packages काफ़ ज़्यादा help करते हैं उनके customers को और अगर maintenance cost की बाद की जाए MG Hector और MG Hector Plus की तो वो cost करती है 68 पैसे पर किलोमेटर in patrol and 77 पैसे पर किलोमेटर in diesel और ये car use होती है daily for home to office and office to home for nearly 17 to 20 km a day and it cost him rupees 8 to 9 per day to keep and maintain this car in a perfect condition बात करें अगर mileage की तो जैसे कि मैंने आप लोगों बताया था कि इस कार से मैंने 2-3 long trips पी किया है with 5 people और some luggage तो उस time पर we got approximately 13 km per litre की mileage and in city I can say ये 10-11 की mileage है वो अराम से दे देती है and अगर आपकी running जादा है तो आप MG Hector और MG Hector Plus का diesel engine प्रिफर कर सकते हैं जो देता है 17-18 km per litre की mileage and उमीद करता हूं कि अब आपको better clarity आप आई होगी MG Hector और MG Hector Plus के cost of ownership के बारे में और एक चीज़ में आप लोगों बता दूँ कि MG Hector और MG Hector Plus का facelift और updated model आ चुका है जिसके exterior और interior में आपको काफी सारे नए features मिल जाते हैं और इसका जो शाप प्रो मॉडल है उसके अंदर काफी जादा जो feature list है वो और जादा update हो चुकी है तो चलिए सीधा चलते हैं MG के showroom और मैं आप लोगों दिखाता हूं कि 2024 MG Hector Plus के अंदर क्या नए बदलाव आ चुके हैं सो फाइनली हम पहुंच चुके हैं MG गुडगाओं और यहां पर आप देख सकते हैं 2024 के जो models हैं वो कितने जादा update हो चुके हैं तो सबसे पहले अगर प्राइसिंग की बात करें तो हेक्टर का शाप प्रो वेरिंट कॉस्ट करता है अगर आप हेक्टर प्लस लेते हैं तो शाप प्रो में मैनूल ट्रांस्मिशन कोस्ट करेगा 20,60,000 रूपीज और आटमाटिक के साथ में कोस्ट करेगा 21,96,000 एक्शोरूम प्राइस तो चलिए आए जानते हैं न्यू हेक्टर प्लस के बारे में सबसे पहली चीज़ आप यहां पर नोटिस करोगे कि जो लोक्स हैं वो काफी जादा चेंज हो चुकी है कार का फ्रेंट और रियर काफी जादा चेंज हो चुका है फ्रेंट के अंदर आपको बड़ी और मैसिफ डाइमंड मेश ट्रेल ओफर की जाती है जिस वह से जो रोड प्रेजन्स है वो भी काफी जादा जबर्दस आती है जो स्प्लिट हेडलाम सेटप है वो आपको यहां पर मिलता है और फुल एलिडी सेटप यहां पर ओफर किया जाता है जिसके अंदर आपको पूरा जो ग्लो पैटरन है वो उफर किया गया है और साथी क्रोम के काफी सारा जो काम है वो आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा यहां पर आपको 14 इंचेज पोट्रेट एजडी टॉस्क्रें फुल जाता है जिसके अंदर बहुत जाधा सिंबल है आप इजली इसको यहां पर ऑपरेट कर सकते हैं इतना ही नहीं 360 डिगरी जो क्यामरा है वो भी काफी जाधा क्लारेटी के साथ यहां पर आप ऑफर किया जाता है साथ यहां पर आपको पैनरामिक संरूफ मिल जाती है जिसको आप इस बटन की हेल्प से आपको एक लक्षरी और प्रीमियम नेस जो है वो जरूर फील कराता है और जब वेदर काफी जाधा अच्छा होता है ना बारिशों का मौसम होता है तो यह संरूफ काफी जाधा अच्छी लगती है साथ यह आपको यहां पर नए टाइप के अलोई वील्स ओफर किया जाते आरामसे काम करता है और इतना ही नहीं जब निया आप इसको हाथ में हैंडी रखो आप इसको पॉकिट में भी रख सकते हो और यह जो फीचर है रहा तब भी काम करता है यहाँ पर अब आपको और भी जादे improved interior मिल जाते हैं अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो black और tan का जो color combination है वो यहाँ पर offer किया गया है और जो materials यहाँ पर offer किये गए है वो soft touch materials आपको यहाँ पर dashboard पर offer किये गए है gloss black finish यहाँ पर दी गई है जब आप car के अंदर enter करेंगे और इस तरीके का आपको interior देखने के लिए मिल जाते हैं तो वो काफे ज़्यादा premium feel कराते हैं और इतना नहीं जो fit and finish है और stitching है वो काफे ज़्यादा beautifully engraved की हुई है तो overall जो car का interior है वो आपको एक काफे अच्छे ambience देता है साथी एक चीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले है वो यह है कि car के अंदर कहीं भी आपको halogen lights का use नहीं मिलेगा हर जगा पर जो leds है उनका यहाँ पर use किया हुआ है चाहे वो indicators के लिए हो चाहे वो इसके head lamps के लिए हो चाहे cabin lights हो चाहे rear के lights हो हर जगा led का use किया गया है जो कि काफी ज़दा high performance है साथी यहाँ पर आपको comfort और space भरबर कर मिल जाता है अभी मैं यहाँ पर बैटा हूँ first row के अंदर driver seat पर और यहाँ पर जो leg room है वो आप देख सकते हो कितना ज़ाद आपको यहाँ पर मिल जाता है साथी जो head room है वो भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है इतना इनहीं जो front two seats हैं यहाँ पर आपको available मिल जाती है ventilated seats और साथी जो seats हैं वो powered seats आपको front के अंदर मिल जाते हैं six seat or variant है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको दो captain seats बीच में मिल जाती हैं जिसको आप recline कर सकते हैं अपने according और इतना ही नहीं आप इसको slide करकर अपने हिसाब से जो अपना leg room है उसको adjust कर सकते हैं तो अभी मैंने इसको बिलकुल आगे की तरफ shift कर दिया और उसके बाद भी काफी जादा जो leg room है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है बीच में काफी space आपको मिल जाता है और यहाँ पर आपको headroom भी काफी जादा अच्छा offer किया जाता है और यह जो individual armrest आपको यहाँ पर मिलता है यह एक added comfort आपको दे जाता है अगर आप long journeys कर रहे हैं तो उस time पर यह काफी जादा added comfort आपको देगा इतना है अगर आप लोग hectare ले रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको पीछे bench seat मिल जाती है और वहाँ पर भी आपको काफी अच्छा जो space है वो offer किया जाता है और जब बात आती है safety की तो इस car के अंदर आपको safety से related कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है क्योंकि यहाँ पर आपको safety features के लिए काफी जादा लंबी मिलती है साथ ही इस car के साथ में आपको 75 connected car features मिल जाते हैं जो कि इस car की सबसे बड़े USP है अब इस car के साथ में इन features के help से आप इस car को remotely lock कर सकते हो unlock कर सकते हो अपने mobile phone की help से साथ ही इसका AC on कर सकते हो, off कर सकते हो, sunroof को open कर सकते हो, close कर सकते हो Find My Car का आपको यहाँ पर feature मिल जाता है साथ ही GeoFans आप लगा सकते हो और ऐसी तमाम 75 features है जो कि आपको यहाँ पर इस car के साथ में offer किये जाते हैं So overall यह जो features है नहीं वो आपको एक smart feel ज़रूर कराने वाले हैं So इस model से उपर भी आपको एक और variant मिलता है Savvy Pro जिसमें आपको extra autonomous level 2 features मिल जाते हैं जो cost करता है 22,96,000 एक showroom price with automatic transmission So अगर आपको अडास features भी चाहिए तो you can opt Savvy Pro variant 2 So आप लोग ने देखा कि इस price point पर आपको कितना कुछ offer किया जा रहा है Personally मैं हमारी hektar से compare करूं तो 2024 में जमीन आसमन का फरक आ चुका है क्योंकि MG ने 2024 models के अंदर बहुत सरे features को update कर दिया है So अगर आप लोग भी देख रहे हैं एक big, spacious, feature rich और एक pocket friendly cost of ownership car So this is the car you can opt to So दोस्तों उमीद करता हूं कि आपको एक better clarity आप आपाई होगी MG hektar और MG hektar plus की cost of ownership के बारे में और आपके सारे doubts clear हो चुके होंगे So अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जब लाइक कीजेगा चानल को सब्स्राइब कीजेगा मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत